स्वागत है आप सभी का आज के the Hindu analysis session में। आज है दिनांक 4 मार्च 2023 और आज के सेशन में हम प्रतिदिन की भांति पुनः The Hindu संपादकीय के साथ उपस्थित हैं, जो कि आपकी आगामी परीक्षाओं में सहायक सिद्ध होंगी। तो चलिए अपनी जर्नी को बिना किसी देरी के स्टार्ट करते हैं और इस क्रम में हम अपना पहला स्लाइड लेते हैं। अब पहले स्लाइड में देखिए, पहला टॉपिक है पिकिंग द वॉच डॉग। अभी क्या हुआ है, सुप्रीम कोर्ट का निर्णय आया है भारतीय निर्वाचन आयोग को लेकर के, इसके सदस्यों की नियुक्ति को लेकर के, कि इसके सदस्यों की नियुक्ति जो होगी ना वो एक समिति के आधार पे होगी, एक कमेटी के आधार पे होगी। इसमें तीन लोग शामिल होंगे, एक होंगे जो प्रधानमंत्री हैं, एक होंगे नेता प्रतिपक्ष विपक्ष के, और एक होंगे सुप्रीम कोर्ट के मुख्य न्यायाधीश। उसको लेकर ये टॉपिक है, इसको हम पढ़ेंगे। दूसरा है नेपाल कोalition पॉलिटिक्स है ना। देखो नेपाल की जो राजनीति है, ठीक है, गठबंधन वाली राजनीति जो है वो गेम ऑफ म्यूजिकल चेयर्स है। ये हमेशा यहाँ पे सरकार कभी अस्थायी नहीं रही है, हमेशा एक साल, दो साल, दो महीने ऐसे चलती रही है। तो उसको हम समझेंगे। नेपाल जो कि हमारा पड़ोसी देश है, आप में से कई ने वहाँ की यात्रा भी की होगी, वहाँ कई सांस्कृतिक पर्यटन केंद्र भी हैं। तो नेपाल को लेकर हमारा टॉपिक है, हम इसको पढ़ेंगे, ठीक है। अब इसके बाद देखो तीसरा टॉपिक जो हमारे पास है ना, दैट is creative formulas. तो क्रिएटिव फार्मूला जी ट्वेंटी को लेकर है। जी ट्वेंटी में किस प्रकार का गतिरोध हुआ, जी ट्वेंटी में साझा बयान पर सहमति नहीं बन पाई, ठीक है। एक यूक्रेन युद्ध के टर्म को लेकर के रूस और चीन सहमत नहीं थे और भारत की अध्यक्षता में ये जी ट्वेंटी की बैठक हो रही है। तो इसमें क्या-क्या समस्याएं निहित हैं, क्या-क्या बातें हैं, हम इसको समझेंगे, ठीक है। और उसके बाद आप देखो एक चौथा टॉपिक आपके सामने स्क्रीन पर दिख रहा होगा, एक है clean tech as the next big thing in rural India. ग्रामीण आबादी की बात हो रही है। क्लीन टेक जो है ना वो एक बड़ा चीज़ है, नेक्स्ट बिग थिंग है ग्रामीण भारत में, ठीक है। एक होता है रूरल ग्रामीण, एक होता है अर्बन मतलब शहरी। तो ये ग्रामीण भारत की बात हो रही है, ठीक है। आप सभी जानते, जानते हैं कि भारत की जो आत्मा है गाँव में बसती है, ठीक है। आप में से कई ने गाँवों का भ्रमण किया होगा, गाँवों को देखा होगा, समझा होगा, और कई के जीवन भी जो प्रारंभिक जीवन है वो गाँवों में गुजरे होंगे, ठीक है। तो गाँव से भली भांति आप लोग वाकिफ होंगे, या जो नहीं भी होंगे वो क-, कभी कभार तो जाते ही होंगे I think, ठीक है। चलिए तो अपनी जर्नी में हम पहला टॉपिक, अभी तो मैंने आपको ब्रीफ किया टॉपिक्स के बारे में, अब पहले टॉपिक को हम लेते हैं, ठीक है। अब देखो पहला टॉपिक आपके स्क्रीन पर है ना, ये रहा पिकिंग द वॉच डॉग। देखो वॉच डॉग की बात करें, court verdict on manner of choosing poll panel is a boost to its independence. अब देखो मैं क्या करूंगा, आपको वर्ड बाय वर्ड बताऊंगा इसका मीनिंग, ठीक है। इससे क्या होगा, आपकी इंग्लिश के साथ साथ आपकी हिंदी भी इंप्रूव होगी और आप अस-, अच्छी तरह से कंटेंट को समझ पाएंगे। एक अध्यापक का काम यही होता है कि उसकी बातें जो हैं वो बच्चों तक आसानी से, सहज भाषा में, आसान भाषा में पहुँचें।
Picking the watchdog, court verdict on manner of choosing poll panel. देखो कोर्ट वर्डिक्ट जो है पोल पैनल, पोल पैनल के जो मैम के, के चयन का जो मैनर है, तरीका जो है, उस पर जो कोर्ट का न्यायालय आया है वो क्या है, is a boost to its independence. वो इस पोल पैनल की आज़ादी में, स्वतंत्रता में एक अच्छा कदम है, बूस्ट है, मजबूती है, ठीक है। अब कैसे मजबूती है, इससे कोर्ट के जो का निर्णय जो है न्यायालय का कि इसके सदस्यों मतलब ईसीआई के, इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया के सदस्यों के चयन पर जो सुप्रीम कोर्ट का निर्णय आया है, उसे सुप्रीम कोर्ट ऑफ उससे क्या है, सॉरी, उसे इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया जो है मतलब भारतीय निर्वाचन आयोग, उसे कैसे मजबूती मिलेगी? उसके सदस्यों का चयन अगर मान लो किसी समिति के आधार पर होगा, मैंने आपको बताया ना कौन सी समिति है, एक है सुप्रीम कोर्ट के मुख्य न्यायाधीश हैं, दूसरे हैं प्रधानमंत्री जी हैं और तीसरे हैं लोकसभा के नेता प्रतिपक्ष। तो उससे मजबूती मिलेगी इस संस्थान की स्वतंत्रता को। अब देखो कैसे मिलेगी, अगले स्लाइड में हम देखते हैं, ठीक है। चलो पहला स्लाइड देखो, the Supreme Court verdict taking away the power to appoint members of the Election Commission of India from the sole domain of the executive is a major boost to the independence of the election watchdog. अब देखो सुप्रीम कोर्ट का जो वर्डिक्ट है उसने क्या, उसमें क्या किया गया है कि पावर ना ले लिया गया है। कौन सा पावर? तो appoint members of Election Commission of India. Election Commission of India जो है भारतीय निर्वाचन आयोग बोलो आप या भारतीय चुनाव आयोग, भारतीय चुनाव आयोग के सदस्यों को नियुक्त करने का जो मतलब पावर है, अधिकार है, वो क्या किया गया है, एग्जीक्यूटिव है ना से ले लिया गया है। क्या किया गया है, कार्यपालिका से ले लिया है। इस पर पूर्ण पूर्ण एकाधिकार कार्यपालिका का था पहले। कार्यपालिका मतलब प्रधानमंत्री सलाह देते थे और राष्ट्रपति उनकी नियुक्ति करते थे, किनकी, ईसीआई के सदस्यों की। अब देखो ये क्या है, the major boost to the independence of the ECI election watchdog. अब ये क्या है, इससे क्या होगा इस कदम से कि इलेक्शन वॉचडॉग जो है मतलब चुनाव प्रहरी जो है, कौन है, भारतीय निर्वाचन आयोग, इसकी आज़ादी को, स्वतंत्रता को मजबूती मिलेगी। The court has ruled that, court ने निर्णय दिया है कि थ्री मेंबर कमेटी, अब मैंने बताया आपको कोर्ट के निर्णय अनुसार तीन सदस्यीय समिति है जिसमें कौन कौन है, प्राइम मिनिस्टर है, लीडर ऑफ अपोजिशन है, है ना, नेता प्रतिपक्ष है, और एक है अगर नेता प्रतिपक्ष नहीं होंगे तो सबसे बड़ी जो विपक्षी पार्टी है उसके नेता, है ना, और चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया, ये तीनों समिति में शामिल होंगे और ये तीनों इनकी सहमति के आधार पर ही इसके सदस्यों का चयन होगा, ठीक है। Will choose E C E C, है ना, मुख्य निर्वाचन आयुक्त या फिर जो चुनाव आयुक्त हैं उनकी जो नियुक्ति है, है ना, उस वो जो होगी वो इन तीनों के आधार पे होगी। किन किन के, एक बार फिर से आप सुन लें, प्रधानमंत्री, लोकसभा में नेता प्रतिपक्ष, अगर नेता प्रतिपक्ष नहीं है तो सबसे बड़े विपक्षी पार्टी के नेता, ठीक है, और उसके बाद फिर एक सीजेआई मतलब चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया, भारत के मुख्य न्यायाधीश, ठीक। ये कब तक व्यवस्था चलेगी, जब तक कि कोई नियम नहीं बन जाता।
एज अ कॉन्स्टिट्यूशनल बॉडी, देखो ये क्या है, कॉन्स्टिट्यूशनल बॉडी है, संवैधानिक निकाय है। कौन? भारतीय निर्वाचन आयोग। अब इसके देखो, इस संवैधानिक निकाय है और इसके ना बहुत, इसकी जो शक्तियां हैं ना वो अत्यधिक हैं, प्लेनरी पावर्स, अत्यधिक शक्तियां हैं। किस चीज़ की शक्तियां हैं इसके पास? सुपरिटेंडेंस, अधीक्षण की शक्तियां हैं। किसकी शक्तियां हैं? अधीक्षण की शक्तियां हैं कि जो इलेक्शन होगा, देखो भारतीय निर्वाचन आयोग का काम क्या है, इलेक्शन सही से करवाना, ठीक है। तो वो जो है डायरेक्शन जो है, ठीक है, डायरेक्शन जो है एंड कंट्रोल ओवर इलेक्शंस, और जो जो चुनाव है उस पर कंट्रोल, नियंत्रण, अर्थात चुनाव के अधीक्षण, डायरेक्शन मतलब निर्देशन और नियंत्रण की जिम्मेदारी किसमें है? ईसीआई में है, इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया में है। क्योंकि एक संवैधानिक निकाय है, इसकी स्थापना इसी उद्देश्य से की गई है थी कि जो चुनाव है ना वो सही तरीके से संपन्न हो। तो ईसीआई जो है एक वाइटल कंपोनेंट है, महत्वपूर्ण घटक है किस चीज का? ऑफ द रिपब्लिक, गणतंत्र का एक महत्वपूर्ण घटक है। कौन? ईसीआई। और इसे क्या चाहिए? अब मान लो महत्वपूर्ण घटक है, इसे क्या चाहिए? Functional freedom and constitutional protection चाहिए, इसे क्रियात्मक स्वतंत्रता चाहिए और संवैधानिक संरक्षण चाहिए, है ना, इस संस्था को, ताकि ये क्या करा सके? To ensure free and fair elections, ताकि यह स्वतंत्र एवं निष्पक्ष चुनाव करा सके। और जब स्वतंत्र और निष्पक्ष चुनाव होगा तभी तो देश को एक अच्छी सरकार मिलेगी, ठीक है। तो इस संस्था का ही दायित्व है कि जो चुनाव है वो सही तरीके से संपन्न हो। It has been the practice that, देखो ये व्यवस्था रही है कि president appoints the CEC and EC. मैंने आपको पहले बताया कि राष्ट्रपति इनकी नियुक्ति करते हैं, किसकी? मुख्य निर्वाचन आयुक्त की और अन्य आयुक्तों की, ठीक है। किसकी सलाह पर? On the advice of PM, प्रधानमंत्री की सलाह पर। लेकिन कॉन्स्टिट्यूशन बेंच ने क्या कहा? But the constitution bench has pointed out, लेकिन संवैधानिक पीठ ने कहा, इंगित किया कि ओरिजिनल जो इंटेंट है ऑफ द कॉन्स्टिट्यूशन मेकर, जो संविधान निर्माता है ना, जो संविधान जिन्होंने बनाया, उनका जो मुख्य उद्देश्य था वो क्या था कि मैनर ऑफ अपॉइंटमेंट जो है, जो अपॉइंटमेंट नियुक्ति की जो व्यवस्था है, नियुक्ति के जो तरीके हैं, should be laid down in the parliamentary law, कि ये एक जो संसदीय कानून में होने चाहिए, न कि सलाह के आधारित। आर्टिकल 324, आर्टिकल 324 कहता है, says the president should appoint the CEC, कि राष्ट्रपति को सीईसी की नियुक्ति करनी चाहिए, एंड कमिश्नर्स, और कमिश्नर की नियुक्ति, सीईसी से समझ गए ना, मुख्य निर्वाचन आयुक्त और निर्वाचन आयुक्त की नियुक्ति राष्ट्रपति को करनी चाहिए, subject to any law made in that behalf by behalf by parliament. However successive regimes, अब देखो, अब हालांकि बात मैं करता हूँ सक्सेसिव रिजीम, अब देखो अब तक की जो सरकारें रही हैं have failed to enact law, अब तक की सरकारें जो रही हैं वो कोई कानून बनाने में सफल नहीं हुई हैं।
है ना, पहले इसकी जो पूर्ववर्ती सरकारें हैं, है ना, अभी जो एनडीए की सरकार है, नेशनल डेमोक्रेटिक अलायंस, राष्ट्रीय जनतांत्रिक गठबंधन की सरकार है, उससे पहले इन्हीं की सरकार रही है। एक बार ये तो टू चल रहा है इनका, इससे पहले यूपीए की सरकार रही है, तो लेफ्ट भी पावर में रहे हैं कभी। तो कहने का मतलब यहाँ पर यह है कि कोई भी रिजीम कानून इस संबंध में नहीं बनाई है। Justice K M Joseph, justice K M Joseph ने who has authored the main verdict, उन्होंने मेन वर्डिक्ट को कहा, has based the court decision on the inertia of the legislature. देखो लेजिस्लेचर की जड़ता है, स्थिरता है, देखो विधायिका उस इफेक्टिव तरीके से काम नहीं कर पाई है अब तक इस संबंध में, इसलिए न्यायालय को दखलंदाजी करनी पड़ी, है ना, हस्तक्षेप करना पड़ा। And the perceived vacuum in the absence of law. देखो और एब्सेंस ऑफ लॉ, देखो कानून का अभाव है तो निर्बाध की स्थिति है, शून्य की स्थिति है, तो उस शून्य को भरने के लिए, ठीक है, तो क्या कोर्ट को तो आगे आना पड़ेगा ना, तो कोर्ट ये वर्डिक्ट लेकर आई कि अब इनकी जो चयन समिति है इनमें ये तीन सदस्य होंगे, जैसा कि मैंने आपको भी बताया है। फ्यू वुड डिसएग्री, अब कुछ असहमत होंगे कि कोर्ट का जो फंडामेंटल प्रोपोजिशन है कि इलेक्शन वॉचडॉग जो है वो fiercely independent and not be beholden to the executive. देखो इसको अत्यधिक स्वतंत्र होना चाहिए, है ना, आ, किसको, इलेक्शन वॉच चुनाव प्रहरी को, और कार्यपालिका का अधीन नहीं होना चाहिए, ठीक है, should not be beholden to the executive and there would be no room for an appointing authority to expect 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 reciprocity और लॉयल्टी। अब देखो आप मान लो जो चुनाव आयुक्त हैं, मान लो ईसीआई है, है ना, भारतीय निर्वाचन आयोग है, इसके सदस्य जो हैं मुख्य निर्वाचन आयुक्त होंगे या फिर अन्य आयुक्त होंगे। अब उसको मान लो कार्यपालिका द्वारा नियुक्त किया जाएगा, तो और इस तरह की जो आशा मान लो रखी जाएगी, है ना, मतलब कि आ, वो उनके पक्ष में काम करें, ऐसा कुछ हो, तो इस सब के लिए जगह नहीं होनी चाहिए और इस सब से ही होगा, है ना, सुप्रीम कोर्ट के निर्णय से इस, इसी सब की जगह बचेगी कि बिना पक्षपात के ये काम कर सकेंगे, है ना। ऐसा भी तो हो सकता है ना कि कार्यपालिका जो है वो अपने पसंदीदा कैंडिडेट को बना दे, वो, है ना, ईसीआई में रख दे, इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया में। तो उस सबसे बचने के लिए तीन सदस्यीय कमिटी समिति की स्थापना की जानी की गई है, ठीक है। द गवर्नमेंट्स आर्ग्यूमेंट that, अथवा सरकार का तर्क जो है कि existing existing system was working well, सरकार का तर्क है, तर्क था उस समय, तर्क ने दिया, सरकार ने तर्क दिया कि जो परंपरागत व्यवस्था है, जो मौजूदा व्यवस्था है, वो अच्छे तरीके से काम कर रही थी, वॉज वर्किंग well, ठीक है, अच्छे काम कर रही थी। And there was no vacuum was quite weak, और इस तरह की किसी शून्य की स्थिति नहीं थी, अच्छे तरीके से काम कर रही थी, ठीक है। The convention now is that, अब कन्वेंशन ये है कि prime minister chooses a name from among the database of high ranking civil servants. अब देखो कि प्राइम प्राइम मिनिस्टर जो हैं वो हाई रैंक के सिविल सर्वेंट्स में से, सिविल सेवक में से क्या करते हैं के, के डेटाबेस में से एक नाम चूज करते हैं, चयन करते हैं। अब प्रेसिडेंट को सलाह देते हैं कि इनकी नियुक्ति की जाए। हालांकि और रिलीवेंट क्वेश्चन is, अब देखो रिलीवेंट क्वेश्चन यहाँ पे ये आता है, प्रासंगिक क्वेश्चन ये आता है कि whether the presence of CJI in the election selection panel. देखो कि सीजेआई की उपस्थिति जो है, मौजूदगी जो है कहाँ पर, सिलेक्शन पैनल में, जो चयन वाली जो पैनल है, is the only way in which an institution's independence can be preserved, कि यही एक तरीका है जिसके माध्यम से आ, किसी संस्थान की स्वतंत्रता जो है वो संरक्षित की जा सकती है, है ना। There is no clear proof that the independence of the CBI director, है ना, who is appointed by panel that includes the CJI और his nominee, ऐसा कोई प्रूफ नहीं है, there is no clear proof, है ना, in the that the independence of CBI director, CBI director की स्वतंत्रता के संबंध में ऐसी कोई साक्ष्य नहीं मिले हैं, नहीं देखे गए हैं, है ना। अब देखो सीबीआई डायरेक्टर की जो का जो चयन होता है ना, उसकी उसका जो पैनल है, उसके चयन का जो पैनल है उसमें सीजेआई शामिल होते हैं या उनके नॉमिनी शामिल होते हैं। Has been preserved और एनहेंस फर्दर सीजेआई प्रेजेंस। अब देखो आप यहाँ पर समझ गए ना, ठीक है। अब सीजेआई का प्रेजेंस जो है, the CJI presence, next slide, ठीक है, may give preemptive legitimacy to all appointments. अब देखो इससे क्या होगा, सीजेआई के प्रेजेंस से क्या होगा, मतलब जितने अपॉइंटमेंट है ना उसको एक तरह से वैधता मिल जाएगी अब पहले ही, and and affect objective judicial scrutiny of any error और infirmity in the process. अब देखो और उसमें ये है कि अब किसी प्रकार की मान लो गलतियां, त्रुटि आती है प्रक्रिया में, है ना, उसको ये प्रभावित कर सकती हैं, उससे निपटने में मदद मिलेगी, है ना, सीजेआई की उपस्थिति से। भारतीय निर्वाचन भारतीय निर्वाचन आयोग के जो आ, मतलब ए, सदस्य हैं उनकी नियुक्ति में, उनकी नियुक्ति वाली समिति में जो प्रधानमंत्री हैं, नेता प्रतिपक्ष हैं और मुख्य न्यायाधीश हैं, तो मुख्य न्यायाधीश की उपस्थिति से एक ये होगा कि त्रुटि, है ना, इसी तरह की समस्या को अविलंब दूर करने में मदद मिलेगी। On its part the government will be well advised. अब सरकार को, अब देखो, अब इधर सरकार को वेल एडवाइस मतलब एक तरह से परामर्श अच्छे तरीके से देना चाहिए ताकि वो कानून बनाए, to enact a law, but not one seeks to preserve the current convention to get around the verdict that is in tune with the spirit of the court's emphasis on the ECI, ECI's independence. ठीक है, लेकिन जो है आ, मतलब but no one that seeks to preserve the current convention. अब देखो यहाँ पर आपने यहाँ तक समझ लिया, ठीक है, यहाँ तक तो, लेकिन अब देखो ऐसा नहीं होगा कि फैसले से बचने के लिए ना अब मौजूदा परंपरा को बनाए रखिए, ठीक है, लेकिन क्या है ई सी आई, ई सी आई जो है ना उसकी स्वतंत्रता जो है उस पर न्यायालय की जो भावना है, है ना, कोर्ट का जो जोर है उसके अनुरूप हो, कानून जो हो क्या हो, कानून क्या हो उसके अनुरूप हो, है ना, उसमें इन तत्वों को शामिल किया जाए कि ईसीआई जो है, इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया जो है वो स्वतंत्र तरीके से, समुचित तरीके से, निर्बाध तरीके से काम कर सके, ऐसा कानून बनाया जाए, इसके सदस्यों की नियुक्ति इस तरह से की जाए। तो इस तरह ये पहला टॉपिक कंप्लीट हुआ। अब चलिए हम देखते हैं अपने अगले टॉपिक को। नेक्स्ट टॉपिक हमारे पास क्या है, नेपाल वाला होगा, नेपाल कोलिशन पॉलिटिक्स। अब देखो नेपाल का समझते हैं हम, है ना, नेपाल के इश्यूज क्या हैं। अब देखो यहाँ पर कि नेपाल का पहले ये समझो कि नेपाल में रिसेंट में क्या हुआ, मैं आपको बताता हूँ, थोड़ा ब्रीफ करता हूँ, ठीक है। नेपाल में क्या हुआ है, तो नेपाल में ये हुआ है कि अभी मतलब सत्ता सत्ताधारी जो मतलब सत्ता में जो गठबंधन थी वो टूट गई, ठीक है। प्रचंड की सरकार थी, पुष्प कमल दाहाल प्रचंड जो है, ठीक है। नेपाल की जो दूसरी सबसे बड़ी पार्टी है सीपीएन यूएमएल, ठीक है, ने पुष्प कमल दाहाल प्रचंड की सरकार से जो समर्थन है वो वापस ले लिया है, ठीक है। और जो इससे मतलब भूतपूर्व प्रधानमंत्री जो है केपी शर्मा ओली, उनकी पार्टी है सीपीएन यूएमएल। तो सीपीएन यूएमएल ने कहा है कि राजनीतिक समीकरण चेंज हो गए हैं, बदल गए हैं, इसलिए समर्थन वापस लिया जा रहा है। अब नेपाल में चर्चा इस बात की जा रही है कि जो यहाँ यहाँ जो दाहाल है ना, मतलब पुष्प कमल दाहाल प्रचंड है, उनकी सर, सरकार पर क्या असर होगा। तो यूएमएल के नेताओं ने सोमवार की पार्टी की बैठक बाद औपचारिक रूप से कहा कि उन्होंने सरकार से अलग होने का फैसला ले लिया है। अब देखो यूएमएल यूएमएल के नेताओं का कहना है कि प्रचंड की पार्टी जो है, देखो पुष्प कुमार दाहाल जो प्रचंड है उनकी पार्टी है सीपीएन माओवादी, ठीक है, सेंटर। तो वो क्या है, जो है वो राष्ट्रपति पद की उम्मीदवारी के लिए यूएमएल को उम्मीदवार को समर्थन नहीं कर रही है। यूएमएल ने कहा है, जो केपी शर्मा ओली की पार्टी है, उन्होंने कहा है कि जो प्रचंड की पार्टी है वो यूएमएल के उम्मीदवार को समर्थन नहीं कर रही है, है ना, जो उन्होंने वादा किया था, है ना, दाहाल की की पार्टी सीपीएन माओवादी सेंटर ने वादा किया था कि राष्ट्रपति इलेक्शन में हम केपी शर्मा ओली की पार्टी को सपोर्ट करेंगे, लेकिन वो नहीं कर रहे हैं, इसलिए केपी शर्मा ओली की पार्टी अर्थात यूएमएल ने समर्थन वापस लिया है, ठीक है।
और ये जो वादा किया गया था, वादा से वो पुष्प कमल दाहाल की पार्टी मुकरी है। तो इस तरह यूएमएल ने पीछे कदम अपने उठाए हैं, ठीक है। अब देखो मेन मुद्दा यहाँ क्या है, नेपाल में ना 9 मार्च को राष्ट्रपति पद का चुनाव होना है। क्या होना है नेपाल में 9 मार्च को राष्ट्रपति पद का। अभी आपको पता है नेपाल के जो राष्ट्रपति हैं नेपाल के, वो कौन है, अभी हैं विद्या देवी भंडारी हैं। तो विद्या देवी भंडारी का कार्यकाल जो है, टर्म जो है, वो 13 मार्च को क्या हो रहा है, एंड हो रहा है, ठीक है। ये 13 मार्च को उनका कार्यकाल क्या हो रहा है, खत्म हो रहा है, ठीक है, थर्टीन को। उसके बाद क्या होना है, चुनाव होना है नेपाल में 9 मार्च को, नेपाल में 9 मार्च को इलेक्शन होना है, मौजूदा राष्ट्रपति का कार्यकाल खत्म हो रहा है। तो क्या है, और राष्ट्रपति पद की रेस में बात करूँ तो नेपाली कांग्रेस के कैंडिडेट हैं और सीपीए, सीपीएन यूएमएल के प्रेसिडेंट भी हैं, उस मतलब नेपाली कांग्रेस के रामचंद्र मंडल, रामचंद्र सॉरी पोड, पोडेल हैं, सॉरी, हम्म, नेपाली कांग्रेस के, और सीपीएन के भी हैं, है ना, कैंडिडेट हैं। तो इधर उधर एक तरह से आप ये समझिए कि एक पक्ष दूसरे पक्ष पे क्या कर रहा है, आरोप लगा रहा है। तो हम इसी को समझेंगे टॉपिक में कि अब देखते हैं इसमें क्या मेंशन किया गया। आपने एक तरह से मैंने आपको ब्रीफ कर दिया कि वहाँ की स्थिति क्या है, है ना। प्रचंड की सरकार से जो आ, मतलब समर्थन लिया गया है उसके कारण क्या है, जो कारण आ, दूसरी पार्टी ने बताए हैं, केपी शर्मा ओली की पार्टी ने। अब देखो आपको स्क्रीन पर दिख रहा होगा कोलिशन पॉलिटिक्स इन नेपाल। देखो नेपाल में जो गठबंधन की राजनीति है increasingly resembles the game of musical chair, game of musical chairs हो गया है काठमांडू में भी। In the same cast of characters who has been, देखो इसमें ना सेम कास्ट ऑफ कैरेक्टर्स हैं, ये दो तीन पार्टियां ही आज से कर रही हैं, कोई कभी मतलब किसी को सपोर्ट करता है, कोई कभी सपोर्ट पीछे ले लेता है, तो यही कहानी वहाँ चल रही है। लेकिन वहाँ मेन मुद्दा क्या है, देखो मेन मुद्दा वहाँ पर यह है कि नेपाल में जो अनएम्प्लॉयमेंट है, बेरोजगारी है, क्या है, बेरोजगारी है, राष्ट्रीय जो इनडेप्टनेस इनडेप्टनेस है, है ना, ऋण जो है नेपाल पर, और जो दूसरा है मतलब एक आप ये समझो कि चैलेंजेस जो हैं किस तरह के, डेवलपमेंट चैलेंजेस जो हैं, है ना, विकास संबंधी चुनौतियां जो हैं, ये सब नेपाल की मुख्य चिंताएं हैं। इस पर किसी का ध्यान नहीं जा रहा है ना, जो कि ध्यान यहाँ जाना चाहिए। अभी देखो क्या हुआ है, द लास्ट कोalition गवर्नमेंट, अब देखो लास्ट अंतिम जो आ, मतलब कोalition गवर्नमेंट थी, है ना, जो मतलब गठबंधन वाली सरकार थी ना, वो क्या थी, फॉर्म्ड इन दिसंबर, दिसंबर में बनी है, ठीक है। After the election last November, last November में इलेक्शन हुआ और फिर दिसंबर में सरकार बनी, ठीक है। अब वो टूट गई, क्या हो गई, has has lasted only two months, वो बस दो महीने चली है, has lasted just two months. दिसंबर में सरकार बनी, अब देखो फरवरी आते आते, फरवरी खत्म होते होते सरकार क्या हो गई, सरकार भी गई, ठीक है। तो it was stitch together by, अगर मैंने आपको बताया कि के पी शर्मा की ओली की यूएमएल लीडर जो है के पी शर्मा ओली, है ना, उनकी पार्टी साथ आई थी with the idea of breaking away the Maoist by by promising the on prime membership to their leader Pushpa Kamal Dahal Prachanda. देखो वहाँ पे क्या है, के पी शर्मा ओली है ना, देखो उनका मोटिव है कि भाई माओइस्ट को हम तोड़ें, ठीक है। उन्हें प्रचंड को सपोर्ट कर दिया, अब प्रचंड को क्या किया, आप कहा कि आप पीएम बन जाओ, ठीक है। तो उनका ये मेन मकसद था कि प्रचंड हम माओइस्ट को ना तोड़ करके रखें। मिस्टर प्रचंड जो है हैड फॉर्म्ड एन अलायंस, उन्होंने क्या किया था, एक गठबंधन बनाया था। अलायंस क्या होता है, गठबंधन बनाया था। किसके साथ, ओली के साथ। इन विद ओली इन एटीन, दो हज़ार अठारह की बात है ये। 2018 में क्या किया था, गठबंधन किया था। That broke down in 2020, 2020 में गठबंधन फिर टूट गया। 18 में बना गठबंधन, 20 में क्या हो गया, टूट गया। कैसे टूटा, After a series of decisions by mister Oli. Mister Oli ने कई सारे डिसीजन ले लिए, है ना, जब वो पीएम थे, ठीक है। He was then prime minister. Seeking to marginalise Prachanda, उन्होंने क्या किया, प्रचंड को मार्जिनलाइज करने का प्रयास किया, एंड अदर सीनियर लीडर्स, और कई सारे वरिष्ठ नेताओं को भी, ठीक। <coughs> सॉरी, ठीक है बच्चों। अभी क्या है, लेटर क्या गया है, प्रचंड एंड माधव नेपाल, है ना, दोनों ने, प्रचंड और माधव नेपाल लेड जो break away faction of UML, ठीक है। अब देखो ऐसे ये 2018-20 की घटना है, अभी रिसेंट की घटना है, उससे पहले भी है ना, नेपाल में पहले राजशाही थी, फिर गणतंत्र आया, लोकतंत्र आया। तो नेपाल में जो ये उठापटक का दौर है ना, उसी को लेकर टॉपिक है, ठीक है। आप इसे पढ़ेंगे, समझेंगे, और अगर किसी तरह की असुविधा आती है, ठीक है, तो आप अवश्य पूछें। कोई वर्ड में संशय होता है, किसी वर्ड के हिंदी को लेकर संशय होता है, तो आप अवश्य पूछें, ठीक है। चलो अब नेक्स्ट जो टॉपिक हमारे पास है वो क्रिएटिव फॉर्मूलाज। अब देखो मैं आपको थोड़ा ब्रीफ कर दूं, कल मैंने जी ट्वेंटी का बताया ही था आपको, ठीक है, तो बताऊं आपको, India must help find the middle ground on Ukraine among the G twenty. देखो जी ट्वेंटी पता है आपको भारत की अध्यक्षता भी है, भारत के पास इसकी क्या है, अध्यक्षता है जी ट्वेंटी की। और जैसे कि साझे बयान दिए जाते हैं, है ना, जी ट्वेंटी की किसी भी संगठन की, मान लो सभी लीडर्स आकर के अगर एक साझा बयान देते हैं, ठीक है, जॉइंट स्टेटमेंट इशू होता है, तो ये सफलता मानी जाती है किसी भी संगठन की। और अगर ये नहीं हो पाता है तो उसकी विफलता मानी जाती है।
तो इसी तरह की कुछ घटनाएं हैं, ठीक है। इसने कहा India must help find the middle ground, Bharat को क्या है मिडिल ग्राउंड पता करना चाहिए, है ना, ढूंढना चाहिए, एक मध्यम आधार, है ना, ढूंढना चाहिए। किस पर? यूक्रेन विषय पर। जी ट्वेंटी में यूक्रेन विषय पर ही आप मतलब जॉइंट स्टेटमेंट जारी नहीं हो पाया, क्योंकि उसमें यूक्रेन युद्ध लिखा हुआ था स्टेटमेंट में, और उसको लेकर क्या है चीन और रूस ने क्या आपत्ति जता दी, ठीक है, तो जॉइंट स्टेटमेंट नहीं हो पाया। After the conclusion of two key G twenty ministerial meetings, ठीक है, देखो जो दो महत्वपूर्ण मंत्री स्तरीय मीटिंग्स हैं किसके, जी ट्वेंटी के, finance ministers and central bank governors, है ना, F M C B G in Bengaluru, ठीक है, बेंगलुरु में हुए, and foreign ministers meeting F M M Delhi, ये दिल्ली में हुए। कौन? F M M, foreign ministers meeting, विदेश मंत्रियों की बैठक जो है। Without consensus over the Ukraine war, है ना, यूक्रेन वॉर पर सहमति नहीं बन पाई। Diplomats and G twenty officials must pause for a stock taking exercise on the government strategy. देखो इस पे सहमति नहीं बन पाई तो भारत को क्या है, भारत, अब भारत ने भी कहा कि अब भारत ने अपनी तरफ से पूरा प्रयास किया है ना कि साझे बयान पे सहमत हो जाए, और उधर से आपत्ति आ रही है तो आ, सभी देशों को चाहिए कि वो साथ आएँ और इसका मतलब एक साझा बयान दें। तो भारत ने तो पहल की, ठीक है, लेकिन आ, कुछ आपत्तियां दिखाई गई, आपत्तियां दर्ज की गई, जिसके कारण से साझा बयान पर सहमति नहीं बन पाई। एक तरह से आप कह सकते हैं कि जी ट्वेंटी की जो बैठक है, अब मैंने आपको कल के आर्टिकल में, आप उसे वीडियो देख सकते हैं, कल का जो The Hindu analysis है उसमें मैंने आपको बताया था कि जी ट्वेंटी किस प्रकार महत्वपूर्ण है, ठीक है। तो जी ट्वेंटी की महत्वपूर्णता को आप समझिए कि क्यों महत्वपूर्ण है, ये देश की, ये पूरे दुनिया की कितनी आबादी को रिप्रेजेंट करता है, जी ट्वेंटी देशों में पूरी दुनिया की कितनी आबादी रहती है, इसका इकोनॉमी क्या है, आदि चीज़ को आप समझ सकते हैं वहाँ पर जाकर उस वीडियो को देख करके, कल वाले अर्थात 3 मार्च 2023 के The Hindu analysis में। और दूसरी बात यहाँ पर यह है बच्चों कि अब सहमति नहीं बन पाई, ठीक है, तो अब आगे क्या है, तो भारत ने कहा है कि आगे प्रयास करेगा, लेकिन अभी की स्थिति यही है कि सहमति नहीं बन पाई। और ये, ये जो देश है ना, ये काफ़ी इम्पोर्टेंस रखते हैं, लेकिन वही चीन और रूस की वजह से है ना। अभी तो एक तरह से आप ये समझो कि यूक्रेन युद्ध का जो साया है, है ना, वो जी ट्वेंटी पर भी पड़ा है, ठीक। तो यही इसमें है कि भारत को एक मध्यम रास्ता निकालना चाहिए। तो आ-, आगे आप इस टॉपिक को पढ़ेंगे, समझेंगे। तो आज के लिए बस इतना ही था, कल फिर मिलते हैं एक नए टॉपिक के साथ, आ, कुछ नए टॉपिक के साथ, एक नहीं, अब जितने सारे होंगे जो आपके लिए प्रभावी होंगे, महत्वपूर्ण होंगे, उनको हम आपके सामने रखेंगे, ठीक है। तब तक के लिए मुझे आज्ञा दीजिए और कहिए नमस्कार, थैंक यू।